हेलो दोस्तों स्टॉक मार्केट लीडर में आपका सोगत है चैनल को अगर पहले बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को हिट कीजिए आपको नोटिफिकेशन आता रहेगा लोग म्यूचल फंड में सिप टो स्टार्ट कर लेते लौंग टर्म आपको वहां पर खड़े रहना है दोस्तों पैशन्स के साथ आपको इन्वेस्ट करते रहना है आप अगर एक दो साल इन्वेस्ट कर रहे हो और मार्केट साइडवेच चल रहा है अभी देखे मार्केट प आपको पेशन्स के साथ बने रहना है दोस्तों आपको हडबड़ी नहीं करनी है क्योंकि अगर आप अरडी बगरा में इन्वेस्ट करते हो यह बड़ी में इन्वेस्ट करते हो तो ऐसे कुछ ज्यादा रिटन मिलते भी है नहीं आपको तो आपका पैसा ऐसे बढ़ने वाला अगर आपने ओंजय चोटी से अमांट रहने दो आप इसटी से करते रही है आपको लॉंग टरं में इसे dot दिए आपको फिष्यार रिटन मिलते रहेंगी यहाँ पी दोस्तों और दिखिए अभी सिस्टेमेतिक इन्वेस्टमेंनेट प्लान S.I.P में आप चोटी-चोटी आमाउंट लगाते जाते हो और आपको तुरंत रिटन चाहिए रहेते दोस्तों तुरंत कुछ होता नहीं है दोस्तों मार्केट में जैसे कुविड में हो गया वैसे तो कुछ होने वाला नहीं है आपको पेशन्स के साथ बने रहना है द सकता है दोस्तों मैंने बहुत सारी वीडियो पीछे भी बनाई है आगे भी बनाता रहूंगा दोस्तों आप इस चैनल को कंटीनियो कर सकते हो आपको जितनी अमाउंट चाहिए दोस्तों आपको फैनेंशेल प्रेडम कब मिलेगा मुझे एक करोड चाहिए मुझे पचास ल नहीं लगा होगे आप फिर बाद में आपको बोज बन जाएगा दोस्तों यह क्या है कितने पैसा जा रहा है मेरा तो आप छोटी सी आमांट एक क्यालकुलेशन के साथ आपका पूरा खर्चा जो भी आपकी इन्वेस्मेंट जा रही है आपका जो भी घर का कर्चा पूरा निकालके एक साइड में आपका एक एमर्जिंसी फंड आइसा पूरा बनाईए पूरा क्यालकुलेशन के साथ कीजिए और तब जाके आप इन्वेस्मेंट करते रही है पेशन्स के दाद बने रही है आपको अच्छे रिटन ज़रूर मिलेंगे और इस साइपी में बड़ी स्टार्ट कीजिए आपको जैसे ही लगता है आज मार्केट गिर चुका है और आपके किसे में पैसे या भी तो आप लगा दीजिए पैसा 500 की एसाइपी में आप 10,000 आप लमसम लगा दीजिए आज की दिन मार्केट गिर चुका है तो जिस दिन मार्केट गिरता है आपको उस दिन ज्यादा यूनियट मिल जाते दोश्टो तो ऐसे होता है आपको यूनियट पे चलता है दोस्टो यह सैपी जैसे हम शेयर करिड़ते तो यह सैपी बी वह यह आपको यूनिय मिल रहे हैं और आप कितने की SIP कर रहे हैं 1000, 2000, 3000, 5000 जितने की भी कर रहे हैं उतने में जितने युनिट आते हैं उतने युनिट आपको mutual fund आपके account में credit करता रहता है और बहुत चोटी amount मैंने पहले ही बताए दोस्तों आप अगर 500 लगा रहे हैं मार्केट में हर मैंने और अग आपको उसकी हिसाब से amount set करनी है और invest करते रहना है और जैसे ही लगता आपको market गिर गया है कुछ तो गड़ बड़ाया भी market में ठीक है उस टाइम पे आप लंसम लगा दीजे आपको क्यूंकि market तो डूबने वाला है नहीं दोस्तों एक दिन गिर गया है तो बाद में उठ जरूर है वह अच्छे से आप उसमें study करके एक fund चूज किए एक की जगाद दो किजिए आपको जैसे अच्छा लगता है आप अगर market में 2000 इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप तीन भी पकड़ सकते हो 500 500 इसे तीन mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हो आप small cap mid cap large cap ऐसे भी पकड़ सकते हो तो आपको जैसे अच्छा लगता है आपको आप रिटन चेक किए मैंने बहुत आरी वीडियो बनाईए दोस्तों मेरी पिछली विडियो आप देख सकते हो उसमें आपे लुग जरीया खरीज सकते हो दोस्तों आप वह विडियो देखिए आपको थोड़ा सा तो आ इनीवेस्ट कर रहे हुए आपको बहुत ज्यादा रिटन्ग काहिए तो वह होनी वाला नहीं है दोस्तों आपको एक-व्यॉचसाल तो आपका पोटेर निगेटिव में ही दीखेगा инवेस्ट किजिए और लंभी आउदी में आप 7-8 साल तक निवेश्ट कर सकते हैं तो लंभी आउदी में इन्हीं ने बहुत कम बताया है दोस्तो आपको 20-25 साल इनवेस्ट करना है धेध्याइन कि आप पूरा रेटार्मेर्बेंट दक अलग से अपना private में एक S.I.P. खोल देना है दोस्तो तो S.I.P. से आप अच्छी amount retirement के लिए मानो अगर आपके बच्चे पढ़ने वाले आगे चलके बच्चा जैसे ही जनम लेता है दोस्तो उसके नाम पे आप S.I.P. स्टार्ट कर दीजिए जैसे उसका वो date आएगी amount आपके account से deduct हो जाएगी दोस्तो ऐसे ही mode पर रखना है क्योंकि कुछ भी हो सकता है दोस्तो आपको emergency आगई कुछ आप भूल गए आपको काम में याद नहीं रहा है आपने हफ्ता भरा ही नहीं तो ऐसे नहीं होना चाहिए आपको automatic mode पर रखना है उ तो आप उसमें से exit होके दूसरे fund में भी जा सकते हो अरड़ी मैंने बताया आप एक से भले दो दो से भले तीन तीन पांच ऐसे fund आप एड़ किजे एक दो स्मॉल क्याप दो मिड़ क्याप दो लार्ज क्याप छे फंट पकड़ सकते हो आप otherwise दो स्मॉल दो मिड़ क्याप एक लार्ज क्याप नहीं तो आपको बहुत ही सेप चलना है तीन लार्ज क्याप एक मिड़ क्याप एक स्मॉल क्याप ऐसे भी कर सकते हो लार्ज क्याप में बहुत ही सेप रहता दोस्तो आपका पैसा और रिटन धीरे धीरे बनते रहते हैं लार्ज क्याप में यह रहता है दोस्तो क्यों कि yap ग्रोफ पकड़ के चलती रहती है समाल का इसमय के अगर चै Championships कि पास बहुत सारा मार्केट रहता है और नया मार्केट क्याप्चीर करने के लिए उनको क्लिघ उपड़ा इसको संबाल के और ओर प्रोद दिखानी थोड़ी सी मिश्किल होती है दोस्तों छोटे बिजनस वालों को बिजनस एक्सपांड करने में ज्यादा दिक्कते आती नहीं है दोस्तों तो इसी वज़े से स्माल क्याप मेडिक्याप में ज्यादा पैसा बनता है वह रिस्क भी उतना ही रहता है दोस्तों और अगर हम long term invest कर रहा है तो risk manage हो जाता है दोस्तो रिस्क तो इसलिए आपको long term invest कर रहा है दोस्तो और mutual fund वालों की एक अलग से study रहती है दोस्तो वो detail में analysis करके ही उसमें invest करते है दोस्तो ऐसे ही वो किसी भी fund में invest नहीं करते है और अभी हमें Tata के जबरदस्थ fund के बारे मे detail में study करेंगे दोस्तो इन्होंने एक ऐसा fund बनाया है दोस्तो बहुत ही major major sector में इन्होंने invest किया है और चार-पांच सेक्टर ही पकड़े इन्होंने और यह fund बहुत ही रिस्क है दोस्तो मैं आपको ऐसे ही बता रहा हूं आपकी मर्जी आभी invest करना है नहीं करना है मैं आपक 15% भी नहीं है दोस्तो और long term में देखोगे तो 18.23% के return अपने investor को बना कि दिये और 2015 से market में काम कर रहा है दोस्तो fund 2015 लंगा समय हो चुक है दोस्तो लगबग 8 साल और 8 साल में इसने 18% के CAGR return दिये दोस्तो अपने investor को तो अच्छे return है दोस्तो यह और अभी देखिए इसका अच्छा फंड है दोस्तो यह भूत ही risky हो सकता है दोस्तो आपको invest करना है नहीं करना है आपका call है invest मत ही करो आप बस देखिए इसने क्या किया और कौन सा fund है और कौन से stock add किया और कैसे इन्होंने invest किया है यह फंड बहुत छोटा है आप इसमें ज्यादा risk लेने की 27 करोड उसमें से 99.2 परसंट इन्होंने invest कर दिया है और बस 0.8 परसंट cash पढ़ाए दोस्तो इनके पास और देखिए इन्होंने ज्यादा पकड़े नहीं दोस्तो सेक्टर बस 5 सेक्टर में पैसा लगाए इन्होंने 255 करोड रुपीज लगा दिये दोस्तो और बस 2 करोड cash बचा इनके पास और देखिए कौन-कौन से सेक्टर पकड़े दोस्तो केमिकल 27 परसंट केमिकल में लगाया दोस्तो एनर्जी 24.3 परसंट metal and mining 21.9 परसंट construction 20 परसंट और others में 6.6 परसंट तो आप देख सकते बस इनको एक और एड़ करना था दोस्तो सेक्टर IT सेक्टर तो IT सेक्टर एड़ हो जाता तो फोड़ा सा इनका और ज्यादा benefit मिल जाता वर इन्होंने इसमें भी अच्छा portfolio बनाया है आगे देखेंगे इनका portfolio और देखें इन्होंने holding में आपने लगबब 33 stocks एड़ किये दोस्तो और देखें टाटा ने खुद के share नहीं खर Reliance Industries, Ultratex Cement तो देख सकते हो Reliance तो सभी में आता है दोस्तो Petrochemical Infrastructure सब कुछ है इनका पूरा diversified business है Grassim Industries, SRF, Tata Steel तो Tata का इन्होंने Tata Steel आड़ किया है बगर बहुत दूर है दोस्तो 3.96% PI Industries Limited, 3.7% हिंदाल को इनका जो भी fund size है उसके 3%, 4% इन्होंने invest किया है दोस्तो पूरा company का stake नहीं करी दाए इन्होंने इतना 4%, 4%, 3% बस इनके fund के size के 3% इन्होंने इसमें invest किया है चंबल fertilizer, chemical से दोस्तो, chemical fertilizer आप देख सकते हैं और यह stock अलड़ी बहुत correction में मिल रहा है दोस्तो तो इसमें आप individually ऐसे भी invest कर सकते हैं दोस्तो और अभी budget आने वाला है दोस्तो तो budget में यह share अगर chemical fertilizer sector के लिए कुछ announce हो जाता है तो इस share में जबर्दस थेजी हो सकते हैं दोस्तो जिंदल, steel and power, UPL, फिर से chemical दोस्तो, ACC, cement, coal India, प्यारदीप, phosphate आप देख सकते हो प्यारदीप, प्यारदीप, कुछ भी बोलते हैं दोस्तो इसको लोग यह company अभी-अभी market में लिस्ट है और अच्छी company है दोस्तो और इसका price भी बहुत कम है दोस्तो यह company chemical and fertilizer में काम करती है दोस्तो और यह लगबग 50 रुपीज के आजपस मिल रहे दोस्तो अगर आप शेयर में इन्वेस्ट करते हो तो इसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ नूचल फंड में इन्वेस्ट करते हो तो आपको शेयर के बारे में ज्यादा सोचने की जरुरत नहीं है टाटा पावर हिंदुस्तान पेट्रोलियम एस्टिक लाइफ दीपक नाइट्र अग्रो केमिकल में काम करती दोस्तो सुमिटोमो केमिकल कोरोमंडल इंटरनाशनल बलरामपूर चीनी शुगर के भी स्टॉक आड़ किये दोस्तो इन्होंने रैमको सिमेंट केमकॉन स्पेशालेटी CCL विरला कार्परेशन और देख सकते हैं जबर्द स्टॉक्स है और अच इन्होंने 5-6 सेक्टर एड़ किये अभी Tata Digital इंडिया फंड का अप एनलिसिस करोगे तो उसमें उन्होंने बस IT स्टॉक्स एड़ किये ज्यादा तो और टॉप 10 में देखोगे तो पूरे के पूरे IT स्टॉक्स है दोस्तो टाटा डिजिटल इंडिया फंड में small cap इन्होंन मिनिमं 3 साल तो invest करना ही करना है तो ऐसे करके आप wealth create कर सकते हो दोस्तों अगर आप 1-2 साल में exit कर रहे हो तो आपको कुछ return मिलेंगे नहीं ऊपर से आपका घाटा हो जाएगा दोस्तों तो ऐसे नहीं करना है दोस्तों अगर आप invest करना start कर देते हो तो minimum 3 साल तो आप बने रह यह आपको अच्छे रिटन जरूर मिलेंगे रिवड़ अच्छे लगी दोडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना